नमस्कार सर, मैं सलमान खुर्शीद आपसे थोड़ी जानकारी थी, जानकारी लेनी थी, थोड़ा चर्चा करना था एकेडमी के बारे में, क्या इजाज़त है हमको?
बिल्कुल बिल्कुल, क्यों नहीं।
तो सर मेरा पहला सवाल ये बनता है कि सर एकेडमी में क्रिकेटरों के लिए क्या क्या व्यवस्था है?
देखिए, एकेडमी में cricketrs के लिए एक अच्छा माहौल है और शानदार सुविधा है। ये सारी बातें करेंगे। पहले तो बड़ा अच्छा लग रहा है कि आप इस एकेडमी में प्रैक्टिस भी करते हैं और आप अपनी ट्रेनिंग के साथ साथ बोलने की प्रैक्टिस भी कर रहे हैं और बड़ा अच्छा लगता है जब कोई भी खिलाड़ी अपने काम को करते हुए उसके साथ साथ और भी चीज़ों पे ध्यान रखता है और भी चीज़ों को लेकर चलता है, तो निश्चित उसका दिमाग फ्री रहता है और जितना आप इंजॉय करते हुए चीज़ों को सीख सकते हैं उतना आप पेनिक होकर नहीं सीख सकते हैं। तो ये मेरे लिए भी बड़ी सौभाग्य की बात है कि आप लोग जैसे स्टूडेंट हमारे चंद्रा के साथ हैं। जैसा कि आपका सवाल था कि बच्चों के लिए क्या सुविधाएँ हैं एकेडमी में, बहुत सही सवाल था।
जी सर।
मैं आपको बताना चाहूँगा कि एकेडमी में, अब मैं आपको ही नहीं, आपके माध्यम से यूट्यूब के सभी व्यूअर्स को, इंस्टाग्राम के सभी अपने व्यूअर्स को मैं बताना चाहूँगा कि एकेडमी में एक प्लेयर को तैयार करने के लिए हर वो सुविधा है जो ज़रूरी होता है। जैसे कि बॉलिंग मशीन की सुविधा है हमारे वहाँ, थ्रो चलाने के लिए जो आर्मर आता है उसको चलाने वाले लोग हैं और वो भी उपलब्ध होता है बच्चों के लिए। और सबसे ज़रूरी बात ये होती है कि आपकी एकेडमी में, किसी भी एकेडमी में जहाँ में आप प्रैक्टिस कर रहे हो, वहाँ पे टर्फ विकेट कैसे हैं और कि, किस कंडीशन में है, ये बहुत मायने रखता है किसी भी खिलाड़ी के लिए।
यस सर, ये यस सर।
तो ये खुशी की बात है, अच्छी बात है सभी cricketrs के लिए कि जो भी ज्वाइन करना चाहते हैं या फिर जो भी रिलेट करते हैं उनको ये बात पता होना चाहिए कि हमारे पास टोटल आठ टर्फ विकेट हैं प्रैक्टिस के लिए और दो टर्फ विकेट हमारे मैच के लिए हैं। ये सुविधाएँ हैं और अपना खुद का बड़ा सा ग्राउंड है जिसमें मैचेस, ओपन नेट्स, सारी चीज़ें चलती रहती हैं।
जी सर। और मेरा दूसरा सवाल बनता है सर, एक चीज़ और सर, एकेडमी में कितने साल बच्चों का एडमिशन हो सकता है?
हाँ, ये आपने ज़रूरी सवाल पूछा, कितने साल के बाद। बहुत सारे लोग इंटरेस्टेड होते हैं, बहुत सारी कॉल्स आती हैं, सोशल मीडिया को देखते रहते हैं लोग और जानने की कोशिश करते हैं कि कितने साल के बच्चों को लिया जा सकता है क्रिकेट के लिए। देखिए, बहुत ज़रूरी होता है इस बात को समझना।
जी सर।
सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप कितना कम से कम समय में क्रिकेट को ज्वाइन कर रहे हैं, क्योंकि ये एक ऐसा पार्ट है जिसको सीखने में वक्त लगता है और वक्त लगता है तो आपको उस माहौल में रह के वक्त गुजारना ये बहुत ज़रूरी है।
यस सर।
क्रिकेट के माहौल में रह के वक्त गुजारना बहुत ज़रूरी है। वैसे तो एकेडमी में छः साल के बाद बच्चों को लेना शुरू कर देते हैं हम लोग, लेकिन इसके साथ साथ ज़रूरी ये होता है कि अगर वो बच्चा अकेले ना रह पाए हॉस्टल में तो पेरेंट्स उनके साथ हों, तो ये बहुत अच्छी चीज़ होती है। वैसे हम लोग छः साल से बच्चों को लेना स्टार्ट कर देते हैं।
सर और मेरा तीसरा सवाल बनता है सर एक और, सर जो दूर के लड़के हैं जो एकेडमी में प्रैक्टिस करना चाहते हैं उनके लिए क्या क्या सुविधाएँ उपलब्ध है सर यहाँ पे?
बहुत आसान सी बात है, जो भी बाहर के बच्चे हैं इंटरेस्टेड हैं, जो भी क्रिकेट सीखना चाहते हैं, CHANDRA CRICKET ACADEMY में क्रिकेट सीखना चाहते हैं, तो उनके लिए अच्छी खबर ये है कि हमारे पास अपना खुद का हॉस्टल है और बड़ा बेहतरीन व्यवस्था है वहाँ पे रहने की, अच्छा खाना है, अच्छे डाइट प्लान को सेट किया गया वहाँ पे, अच्छे न्यूट्रिशन के सलाह से, जिसमें हम लोग बहुत अच्छा फूड भी प्रोवाइड कराते हैं। जो भी हमारा ब्रेकफास्ट होता है वो भी बहुत हेल्दी होता है और ये सारी सुविधाएं हैं हमारे पास।
जी बिल्कुल
हॉस्टल में बच्चा वो रह सकता है और यहाँ पे एक अच्छा माहौल में रह सकता है, उसके साथ ट्रेनिंग कर सकता है। तो बाहर के बच्चों के लिए हमारे पास हॉस्टल की सुविधा है।
जी सर। और मेरा चौथा सवाल ये सर कि सर एकेडमी में प्रैक्टिस सेशन कितने सेशन बनते हैं?
एकेडमी में जो बच्चे प्रैक्टिस करना चाहते हैं उनके लिए ये जानकारी ज़रूरी होगा कि हमारे वहाँ दो सेशन होते हैं और पहला सेशन जो स्टार्ट करते हैं हम अभी इस मौसम में, सर्दियों के मौसम में, वो सात बजे स्टार्ट करते हैं। दूसरा सेशन स्टार्ट करते हैं हम दो बज के तीस मिनट पे और ये हमारे दो सेशंस होते हैं। अब इसमें एक इंटरेस्टिंग बात ये हो जाती है सलमान जी कि दो सेशन स्टार्ट करने का मैंने टाइम आपको बताया है, ख़त्म करने का टाइम नहीं बताया है।
यस सर ये
तो ये बहुत ज़रूरी है समझना हर उन खिलाड़ियों के लिए जो क्रिकेट सीखना चाहते हैं कि हमारे वहाँ सेशन स्टार्ट होते हैं और कंप्लीट करने का टाइमिंग जो होता है वो हर दिन निर्धारित होता है। सभी को सब कुछ मिलना चाहिए, इस हिसाब से यहाँ सेशंस होते हैं।
यस सर और
बच्चे आ, मैं थोड़ा सा आपको रोकना चाहूँगा, बच्चे अगर बहुत सारे बच्चे होते हैं जो खुद से भी जूझना चाहते हैं, पसंद करते हैं, बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो चाहते हैं कि मतलब दोपहर में हमें एक्स्ट्रा प्रैक्टिस करने का मौका मिल जाए, तो ये सारी सुविधाएं हैं यहाँ पे और आप टर्फ विकेट भी यूज़ कर सकते हो, पूरे दिन यूज़ कर सकते हो। ये अच्छी अच्छी खबर है सारे खिलाड़ियों के लिए।
जी सर ये मैं हम लोग करते भी हैं फील भी करते हैं यहाँ पे सर।
बिल्कुल।
जी सर। सर मेरा पांचवा सवाल एक और सवाल बनता है। सर जैसे हर प्लेयरों को ज़्यादा से ज़्यादा मैच खेलना ज़रूरी होता है सर। मैच से मेच्योरिटी मैच का माहौल अलग अलग वेदर में जाके खेलना ये ज़्यादा मैटर करता है।
जी जी।
तो सर यहाँ पे मैच कितने पर महीने में कितने मैच मिल जाते हैं सर?
अब ये मान के चलिए कि हमारे वहाँ जो ग्राउंड का माहौल है ना, वो बहुत खूबसूरत इन्वायरमेंट बना के रखा है हमारे यहाँ के स्टाफ ने। और बच्चों को जहाँ तक मैच की बात है, तो मैं ये सभी दर्शकों को बताना चाहूँगा आपके माध्यम से कि आप ये समझ लीजिए कि अगर आप खूब प्रैक्टिस कर रहे हैं, बहुत अच्छी प्रैक्टिस कर रहे हैं, बहुत अच्छे इन्वायरमेंट में हैं आप, बहुत हेल्दी आपका प्रैक्टिस सेशन चल रहे हैं, दोनों सेशन बहुत हेल्दी है और आप अपने फिटनेस सेशंस को भी बहुत प्रॉपर चला रहे हैं, सारी चीज़ें सब कुछ ओके चल रही हैं। लेकिन अगर आप मैच नहीं खेल रहे हैं तो निश्चित आपके क्रिकेटिंग टाइम में जो भी एक कुछ ऐसा है जो मिसिंग है, अधूरा चल रहा है, तो इसका बहुत अच्छे से ध्यान रखा जाता है।
यस सर यस
हमारे वहाँ जो प्रैक्टिस होती है कह सकते हैं कि वो मैच वेस्ट प्रैक्टिस होती है, मैच के ऊपर निर्धारित, मैच के ऊपर आधारित। मतलब जो भी हमारे प्रैक्टिस का सीन्स बनाए जाते हैं वो सब मैच से रिलेट करते हैं। और जैसा कि आपका सवाल था, सीधा सवाल था कि कितने मैचेज हो जाते हैं एक, एक खिलाड़ी के लिए, ये मान के चलिए कि 12 मैच कम से कम महीने में आपको मिलने हैं, और उसके साथ ओपन नेट्स होते हैं और फिर और भी बहुत सारी ट्रेनिंग्स हैं जो मेन विकेट से हम लोग करते हैं।
Yes sir yes sir जी सर। और सर एक सवाल और, छठा सवाल मेरा होगा कि सर एकेडमी में क्रिकेट के साथ बच्चों को और क्या क्या सिखाया जाता है, क्या क्या बताया जाता है सर?
ये सवाल आपका बड़ा मतलब शानदार सवाल है, क्योंकि आप जिस एज में क्रिकेट के लिए निकलते हैं, जैसे कि मैंने अभी आपसे बोला पहले सवाल में आपके कि छः साल के बाद हम लोग एडमिशन स्टार्ट कर देते हैं।
जी सर जी सर.
एक ऐसी एज होती है छः साल के बाद तो हम लोग स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन आठ साल नौ साल के होते होते बच्चे हमारे पास आते हैं। और नौ साल से लेके सत्रह साल अट्ठारह साल के बीच की एक ऐसी एज होती है जिस एज में बच्चे को जिस डायरेक्शन में आप मोड़ दीजिए उस डायरेक्शन में, उस दिशा में वो मुड़ जाते हैं।
Yes यस सर.
और ये बड़ा लचीला वाला एज होता है और बहुत सेंसिटिव एज होता है। सवाल तो आपका बड़ा खूबसूरत है। हमारी एकेडमी जो है क्रिकेट की बारीकियों को सिखाने के साथ साथ सबसे पहले जीवन जीना सिखाती है। जैसे जब भी आप हमें हमारे CHANDRA CRICKET ACADEMY के ऑफिशियल जो हमारे नंबर्स हैं जिस पे आप कॉल करते हैं, उस पर आप व्हाट्सअप करेंगे तो सबसे पहले लिख के आता है कि हमारी एकेडमी में, हमारी संस्था में क्रिकेट के साथ साथ चलना, बोलना, उठना, बैठना, बात करना, किससे कैसे मिलना है, किससे किसके सामने कैसे खड़ा होना है, ये सारी चीज़ों पे हम लोग ध्यान रखते हैं। एक तरीके से कह सकते हैं आप पर्सनालिटी डेवलपमेंट पे भी काम होता है क्रिकेट को सिखाने के साथ साथ, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी हो जाता है कि जिस एज में बच्चा आप क्रिकेट सीखने के लिए टाइम दे रहा है उस एज में वो हमारे पास है और हमारी जिम्मेदारी बनती है कि as a parents, as a guardian हम उस बच्चे के साथ ट्रीट करें, व्यवहार करें। तो इसलिए इन सारी चीज़ों को हम लोग ध्यान में रखते हैं। और एक और खबर है, एक और जानकारी है जो मैं आप तक पहुंचाना चाहूँगा, आपके माध्यम से सभी हमारे दर्शकों को पहुंचाना चाहूँगा।
जी सर.
हमारी एकेडमी में जो छोटे बच्चे हैं, जो पंद्रह साल से नीचे के बच्चे हैं, उनके लिए हमारे वहाँ स्पेशल अलग से पढ़ाई की भी व्यवस्था है, जो शाम को हमारे वहाँ क्लास लगती है और हम लोग उस पर भी ध्यान देते हैं कि कहीं से कोई भी मतलब एक मन में काश ना रह जाए उम्र निकलने के बाद कि हमने अपने जीवन में अपना नुकसान किया। तो हम इन सारी चीज़ों पे भी ध्यान रखते हैं।
जी सर. सवाल तो बहुत हैं सर मेरे पास, लेकिन मैं भी यहाँ प्रैक्टिस करता हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और आप लोगों से भी निवेदन है कि आप, आपको अगर अच्छा क्रिकेट सीखना है तो हमारी एकेडमी ज्वाइन करें। यहाँ अगर अच्छा बनना है तो यहाँ पे आके CHANDRA CRICKET ACADEMY ज्वाइन करें। यहाँ हर चीज़ की सुविधा उपलब्ध है और सब कुछ मतलब एक प्लेयर के फेवर में अच्छा अच्छा चीज़ें मिलती हैं यहाँ पे। थैंक यू सर, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी, क्योंकि एक अब मैं बताना चाहूँगा सभी अपने दर्शकों से कि आज ये फ़र्स्ट टाइम है जब हमारा स्टूडेंट Salman हमारा जो लीड किया कि मैं आपसे सवाल करूँगा और सवाल जवाब करते हैं, जिसमें ये एक्सपीरियंस मेरे लिए भी नया था क्योंकि हमारा स्टूडेंट हमसे सवाल कर रहा है, हमें जवाब देना है और उस स्टूडेंट के लिए भी ये बड़ा मतलब सोचने वाला विषय था कि हम अपने सर से सवाल करेंगे और किस प्रकार से सवाल करेंगे। तो कहीं ना कहीं आपको संदेह ज़रूर आया होगा, बोलने में हिचकिचाहट ज़रूर महसूस हुआ होगा, लेकिन भावनाओं को अगर आप देखेंगे, समझने की कोशिश करेंगे तो इसमें बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। मैं भी कहना चाहूँगा, अगर आप क्रिकेट सीखना चाहते हैं तो आप बिल्कुल बेझिझक CHANDRA CRICKET ACADEMY को आप देख सकते हैं और हमारी सुविधाओं के बारे में अगर आपको किसी प्रकार का कोई भी संदेह है तो आप आइए संस्था में देखिए, यहाँ पे आप एक से दो दिन रुक कर देख भी सकते हैं और उसके बाद आप ज्वाइन कीजिए। निश्चित आपको बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि यहाँ का इन्वायरमेंट इतना शानदार है कि जो भी आता है वो यही कह के जाता है कि शानदार, ज़बरदस्त, जिंदाबाद। धन्यवाद।